चीन की एक मानसिक्ता होती है, वो जरूरत देखता है बाजार की, बाजार की जरूरत को देखकर फिर वो उन चीजों के प्रोडक्शन को बढ़ाता है और फिर मार्केट पर कबजा करता है, ऐसे ही हिंदुस्तान ने देखा पीपी किट की जरूरत है, उसमें बहुत आगे है, ऐसे में क्या कुछ होना चाहिए, क्या कुछ सिंपल चीज़ें आप भी बताना चाहेंगे इसके लिए, पावराग। खरीदने बेचने की बात नहीं कर रहा हैं, अपने घरों में अलेवरा लगा लो, मनी प्लांट बहुत लगाए, किसी के घर में मनी नहीं आया, तो अपने हाथों पर लगा ले ना, नहीं तो यह हाथ खुरदरे हो जाएंगे, थोड़ी दिनों के बाद माँ आप किसी को चाहता हूं कि हम आपने विए एक दिन ट्वीट किया था अंजना जी मैंने आपका वो ट्वीट देखा था recovery rate को लेकर के और death rate को लेकर के हम यदि प्रणायाम करते हैं गिलोई पीते हैं तो 100% recovery rate 100% recovery rate के साथ death rate को 0% पे ला सकते हैं तो भगवान करें ना हो ऐसा लेकिन यदि हिंदुस्तान में 25-50 लाख या एक करोड भी कोरोना पेसेंट हो जाएं तो कोई डरने की बात नहीं सब प्रणायाम करें होना नहीं चाहिए जो नियम कानूने मानना चाहिए लेकिन इतनी उमिनीटी बढ़ाओ प्रणायाम होग से आयरवेद को इतना अपना हो कि पहली बात हम संक्रम इतना हो और हो जाएं तो खतम कर पाएं और एक बात मैं बड़ी कहना चाहता हूं अंजन सबसे बड़ी चीज है और हमने जिनको भी योगा भ्यास करा है और एरवेद के जड़ी बूटियां दिये और यह कोई स्वामी रामदेव का इसके ओपर कोई पेटेंट नहीं है तुलसी है कालमी चाहिए हल्दी है अद्रक है अशोगंदा है और इसके अंदर यह दालचीन है मुलठी है यह सब चीजे तो सब को प्लग दें दूद में हल दी है चौन प्रासेस चिला जी तो कोई भी लेने ने अपने घर पे तो हमें अपनी इम्मिनिट्री को इतना बढ़ाना पड़ेगा कि हम इसके साथ जी सकें आगे बढ़ सकें यही एक तरीका है और कोई तरी पर एक जिमेदारी